नमस्कार, Manas Mishra only news nation में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज आपके सामने मैं एक बड़ा सर्वे लेकर आया हूं जो लोकसभा दो हज़ार चौबीस का सर्वे है, जहां इंडिया गठबंधन अपने आप को कह रहा है कि वो छब्बीस दलों के साथ एन डी ए यानी कि मोदी सरकार को अब की बार सत्ता से बेदखल कर देगा। लेकिन यहां पर आंकड़े तो कुछ और कह रहे हैं। आंकड़े आखिर क्या कह रहे हैं पूरा दिखाएंगे और सबसे बड़ा उलटफेर आपको दिखाएंगे। महाराष्ट्र का सबसे बड़ा उलटफेर आपको दिखाएंगे, जहां उत्तर प्रदेश में यह दावा किया जा रहा है कि अब की बार सपा बीजेपी को पूरी तरह से पलट देगी, लेकिन आंकड़े तो कुछ शायद और कह रहे हैं। क्या ये पलट रही है आपको दिखेगा। तो शुरुआत हम एक स्टेट वाइज करेंगे और शुरुआत करें और आपसे अनुरोध है वीडियो को पूरी वीडियो देखिएगा और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करेगा, क्योंकि चलते हैं सीधे आंकड़ों की तरफ कि आखिर आंकड़े क्या कहते हैं। और शुरुआत हम जो करने जा रहे हैं वो शुरुआत करेंगे। आपके सामने अब आंकड़े दिखना शुरू हो रहे हैं। पूरी वीडियो देख करके कमेंट बॉक्स में एक एक राज्य पर अपनी प्रतिक्रिया दीजिएगा और आप वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। चलते हैं आंकड़ों की तरफ। आपके सामने मध्य प्रदेश के आंकड़े दिख रहे हैं। मध्य प्रदेश के आंकड़े जहां पर कुल उनतीस सीटें हैं। जी हां, कुल उनतीस सीटें हैं, जिन उनतीस सीटों में चौबीस सीटों पर बीजेपी मतलब बीजेपी को चौबीस सीटें आ रही हैं और पांच इंडिया के गठबंधन के खाते में, अन्य का खाता भी नहीं खुला, यानी कि उनतीस सीटों में चौबीस पर भारतीय जनता पार्टी मध्य प्रदेश में, क्योंकि मध्य प्रदेश में अभी चुनाव है इसलिए हम इनके आंकड़े पहले प्रस्तुत कर रहे हैं। अब हम आपको लिए चलते हैं दूसरा राजस्थान की तरफ, क्योंकि राजस्थान में अभी चुनाव हो रहे हैं इसलिए राजस्थान के आंकड़े अब आपके सामने हम प्रस्तुत करेंगे। आपके सामने राजस्थान के आंकड़े हैं, जहां राजस्थान में कुल पच्चीस सीटें हैं। कुल पच्चीस सीटों के में आंकड़ों में बीजेपी के खाते में यहां पर इक्कीस सीटें जाती हुई दिख रही हैं और इसमें चार सीटें जो जा रही हैं वो इंडिया गठबंधन के खाते में जा रही हैं और इसमें जो अभी कल हाल फिलहाल में जो खाता नहीं खुल रहा है वो है अन्य का खाता तक नहीं खुल रहा है। और अब चलते हैं हम छत्तीसगढ़ की तरफ, क्योंकि छत्तीसगढ़ में भी यहाँ पर चुनाव है इसलिए छत्तीसगढ़ के भी आंकड़े देख ले रहे हैं। छत्तीसगढ़ में कुल ग्यारह सीटें हैं। जी हाँ, कुल ग्यारह सीटें हैं। उन कुल ग्यारह सीटों में जो आंकड़े हैं वो बीजेपी के तरफ जो रुझान जा रहा है वो सात सीटों का, यानी कि सात सीटों पर बीजेपी मिल सकती मिल सकती हैं और चार सीटें जो हैं वो मिल सकती हैं इंडिया गठबंधन को।
आगे हम बढ़ते हैं, एक एक करके हम आपको आंकड़े दिखाएंगे। आंकड़े सबसे ज्यादा जो चौंकाने वाले हैं वो बिहार के हैं और हम आपको लिए चलेंगे आगे उत्तर प्रदेश के आंकड़ों की तरफ। लेकिन बिहार के आंकड़े आपको बता दें, जो बिहार के आंकड़े वो क्या कहते हैं। बिहार में कुल चालीस सीटें हैं। जी हाँ, चालीस सीटों वाले में से जहां पर नीतीश कुमार इस समय सत्ता से मतलब एन डी ए से बाहर हो चुके हैं, ऐसे में ये अनुमान लगाया जा रहा था कि जो ये सीटें हैं वो अब बिहार में जे डी यू आर जे डी के गठबंधन से बीजेपी को घाटा होगा। लेकिन यहाँ घाटा तो होता थोड़ा बहुत दिख रहा है, लेकिन कुल चालीस सीटों में चौबीस सीटों पर बीजेपी यहाँ पर जीतती हुई नजर आ रही है और सोलह सीटें इंडिया गठबंधन के खाते में जा रही हैं। यानी कि कुल चालीस में से चौबीस और सोलह का ये आपके सामने आंकड़ा दिख रहा है। अब आगे बढ़ते हैं, हम हरियाणा की तरफ चलते हैं। हरियाणा के क्या है, हरियाणा में कुल दस सीटें हैं। इन दस सीटों में बीजेपी के खाते में आठ सीटें जा रही हैं और दो जा रहा है इंडिया गठबंधन के खाते में। यानी कि साफ तौर पर ये दिख रहा है कि इंडिया गठबंधन जो इतना बड़ा घमंडिया गठबंधन जिसे आजकल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहते हैं, तो डॉट इंडिया का जो पारा है वो कहीं ना कहीं वो अभी भी इतना होने के बावजूद भी कहीं ना कहीं वो एकदम डाउन दिख रहा है। आगे बढ़ते हैं झारखंड की तरफ। झारखंड में जहां कुल लोकसभा की चौदह सीटें हैं, चौदह सीटों में लोकसभा में बारह सीटें जा रही हैं बीजेपी के खाते में, बीजेपी प्लस के खाते में, और दो सीटें यहां पर इंडिया गठबंधन के खाते में। यानी कि यहाँ भी इंडिया डॉट इंडिया का मामला पूरी तरह से डाउन दिख रहा है। अगले राज्य की तरफ बढ़ते हैं, हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में कुल चार सीटें हैं। इन चार सीटों में बीजेपी को तीन सीटें और एक सीट जा रही है यहाँ पर इंडिया यानी कांग्रेस के पास जा रही है। तो इसका मतलब साफ है इस समय हिमाचल में सरकार है यहाँ पर, लेकिन हाँ मामला क्या है, डोलजाल है और यहाँ पर सीधे तौर पर नुकसान पहुंच रहा है यहाँ पर इंडिया को। जम्मू, लद्दाख और कश्मीर में चलते हैं। कुल जम्मू, लद्दाख, कश्मीर में कुल छह सीटें हैं। इन छह सीटों में जिस तरह से अगर चुनाव होते हैं आज, तो लोकसभा में तीन सीटों पर बीजेपी, दो सीटों पर यहां पर इंडिया गठबंधन है, एक सीट यहां पर नेका के पास जा रही है। यानी कि कुल छह सीटों में जो तीन का आंकड़ा है, बीजेपी को यहां पर कोई नुकसान होता नहीं दिख रहा है और वो अपने ही अंक तीन पर यहां पर बरकरार है। आगे बढ़ते हैं सबसे बड़ी देश की राजधानी दिल्ली की तरफ। दिल्ली में कुल सात सीटों हैं, लेकिन सात सीटों में पिछली बार क्लीन स्वीप किया था बीजेपी एन डी ए ने, लेकिन इस बार का मामला थोड़ा सा डामाडोल लग रहा है, जिसमें पांच सीटें सिर्फ एन डी ए के खाते में जा रही हैं और दो इंडिया गठबंधन के खाते में जा रही हैं। लेकिन ये मामला तब है जब आम आदमी पार्टी और कांग्रेस और अन्य दल एक साथ लड़ते हैं। अगर ये अन्य दल और अलग अलग लड़ते हैं तो फिर से सात की सात सीटें जो होंगी वो बीजेपी के खाते में जाएंगी। आगे बढ़ते हैं गुजरात की तरफ। गुजरात में कुल छब्बीस सीटें हैं और इस बात को बता दें ये सबसे बड़े हैरानी, क्योंकि गुजरात से हमेशा से ही बीजेपी को जीत हासिल होती आई है। गुजरात की छब्बीस में से छब्बीस सीटों पर यहां पर आपके सामने आंकड़े हैं, वो पूरे के पूरे क्लीन स्वीप कर रही है बीजेपी, यानी बीजेपी को सारी सीटें मिल रही हैं। यहाँ पर इंडिया गठबंधन अन्य यहाँ पर पूरी तरह से शून्य है। आगे बढ़ते हैं हम कर्नाटक की तरफ, जहां कर्नाटक में कुल अट्ठाईस सीटें हैं। जी हाँ, कर्नाटक में कुल अट्ठाईस सीटें हैं। उन अट्ठाईस सीटों में बीस सीटों पर बीजेपी के खाते में, सात सीट इंडिया गठबंधन ने एक अन्य के खाते में, यानी कि यहाँ पर भी मामला डामाडोल है। और जो कह रहे थे कि यहाँ पर कि ये बाजी मारेंगे, लेकिन ये बाजी अब मारना इनके लिए मुश्किल है। आगे बढ़ते हैं महाराष्ट्र की तरफ, जहां महाराष्ट्र में अब उद्धव ठाकरे अलग हो चुके हैं। इस अड़तालीस सीटों वाली महाराष्ट्र की लोकसभा में कुल चौबीस सीटें बीजेपी के खाते में और चौबीस, यानी कि यहाँ मामला फिफ्टी फिफ्टी का है। चौबीस सीटें चौबीस का आंकड़ा है और चौबीस चौबीस का आंकड़ा, यानी फिफ्टी फिफ्टी का आंकड़ा यहाँ पर है। और आगे बढ़ते हैं पश्चिम बंगाल की तरफ। पश्चिम बंगाल में कुल बयालीस सीटें हैं और बयालीस सीटों में बारह सीटें आ रही हैं बीजेपी के खाते में और टीएमसी के खाते में उनतीस, एक यहां पर कांग्रेस के खाते में, यानी कि यहां पर नुकसान होता बीजेपी को दिख रहा है, क्योंकि अभी तो चुनाव आगे हैं लेकिन ये आंकड़े बदल सकते हैं, लेकिन फिर भी यहां नुकसान बीजेपी को होता दिख रहा है। अब चलते हैं सबसे बड़े राज्य देश के उत्तर प्रदेश की तरफ, जहां पर अस्सी लोकसभा सीटें हैं। अस्सी लोकसभा सीटें में बहुत सारे लोग दमखम भर रहे थे कि आखिरकार उनकी सत्ता आएगी, वापस आएंगे, लेकिन यहां तो मामला सपाट दिख रहा है। यहां पर बीजेपी के खाते में, आपको यहां पर एनडीए नहीं दिखा रहे हैं, हम सीधे अलग अलग सीटों को दिखा रहे हैं। बीजेपी के खाते में सत्तर सीटें, सपा चार, कांग्रेस दो, अपना दल दो, आर एल डी एक, बी एस पी शून्य और यहां पर एस बी एस पी एक। यानी कि अगर हम बात करें एनडीए के तो सत्तर सीटें तो बीजेपी की, दो अपना दल की बहत्तर हो गई और एक सीट यहां पर एस बी एस पी की, यानी कि कुल तिहत्तर सीटें अब की बार दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में आ रही हैं। अब हम चलते हैं फाइनल आंकड़ों की तरफ, यानी कि पाँच सौ तैंतालीस सीटों में आखिरकार कितनी सीट आ रही है यहाँ पर एनडीए को। पाँच सौ तैंतालीस में अभी अगर चुनाव होते हैं तो तीन सौ अट्ठारह अट्ठारह सीटें आ रही हैं आपकी यहाँ पर एनडीए यानी बीजेपी घटक दलों के पास, और एक सौ पचहत्तर सीटें इंडिया गठबंधन के पास और पचास सीटें अन्य के खाते में। यानी कि अगर हम अन्य और इंडिया गठबंधन को मिला लेते हैं तो कुल मिलाकर दो सौ पच्चीस सीटों वर्सेज तीन सौ अट्ठारह सीटें हैं, यानी कि दो सौ बहत्तर का आंकड़ा बीजेपी अपने बल पर आसानी से, बिना घटक दलों के सहारे अपने बल पर आसानी से ये पा रही है। आपसे अनुरोध है वीडियो को लाइक शेयर जरूर करेगा, वीडियो के कमेंट बॉक्स में कैसा लगा आपको ये सर्वे जरूर दीजिए और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।